नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम इस video के माध्यम से जानेंगे कि आप aadhar card se अपना ration card number kaise निकालेंगे। दोस्तों इस video में मैं आपको बताने वाला हूं, आप घर बैठे ऑनलाइन केवल दो मिनट में आसानी से अपना ration card number निकाल सकते हैं। कैसे निकालना है दोस्तों इस video में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों video को शुरू करने से पहले हर बार की तरह इस बार भी मैं करूंगा छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे video के डिस्क्रिप्शन में एक छोटा सा सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, आप उसे सब्सक्राइब करें और इस छोटे से बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे दोस्तों और भी आने वाले video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों समय न गंवाते हुए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल को ओपन करना है और मोबाइल को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा अपने मोबाइल पर। तो चलिए हम जाते हैं अपने प्ले स्टोर पर। आपको भी अपने प्ले स्टोर पर जाना है और प्ले स्टोर पर आने के बाद दोस्तों आपको प्ले स्टोर के सर्च बॉक्स में यहाँ पर टाइप करना होगा एम ई आर ए मेरा R A T I O N. आपको मेरा राशन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से टैब यहाँ पर ओपन होगा। तो मैं यहाँ पर इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर mera ration आप देख रहे होंगे, यहाँ पर मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है। तो फ़िलहाल दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे इंस्टॉल कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जी mera ration app है इससे पहले इंस्टॉल कर रखा है। तो चलिए हम इसे ओपन करेंगे। तो दोस्तों चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। आप ओपन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने डैशबोर्ड ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो होम पेज है, हम इस ऐप के यानी मेरा राशन जो ऐप है उसके होम पेज पर यहाँ आ चुके हैं। उसके बाद दोस्तों आपको एक सातवां ऑप्शन आपको मिलेगा आधार सीडिंग। तो दोस्तों आपको यहाँ आधार सीडिंग पर आना है। तो यहाँ पर लिखा है आधार सीडिंग, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मिलेगा चेक आधार सीडिंग, उसके बाद मिलेगा प्ले सेलेक्ट ऑप्शन। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑटोमेटिक मिलेगा ration number. तो आपको ration number अगर आपके पास नहीं है तो सिंपल सी बात है दोस्तों, हम यहाँ पर aadhar card number से अपना ration card देखने वाले हैं कि हमारा ration card number कितना है। तो हमें आना है, यहाँ पर सेलेक्ट करना है आधार, आधार पर हमें क्लिक कर देना है। और जो भी दोस्तों आपका आधार नंबर है आपको नीचे मिलेगा आधार नंबर, आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर इंटर करना होगा। तो मैं यहाँ पर जो आधार नंबर है उसे इंटर कर लेता हूँ। आपको भी आधार नंबर सही से यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद दोस्तों आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको नीचे एक सबमिट बटन मिलेगा, आपको आकर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी यहाँ पर सारी डिटेल निकल कर आ जाएगी। आपको आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपको पहले सबसे पहले आपको स्टेट मिल जाएगा, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगी और ration card किसी सिम स्कीम के थ्रू बना हुआ है वो स्कीम आपको मिल जाएगी।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना है, तो यहाँ पर सबसे स्कीम के नीचे आपको मिलेगा कार्ड नंबर। तो आपको यहाँ पर जो आपका ration card number है यहाँ पर मिल जाएगा इक्कीस इक्यावन अड़तीस छप्पन जो भी है, यहाँ पर आपको अपना ration card number निकल कर आ जाता है। उसके बाद P sorry F P S I D आपको जो है यहाँ पर नीचे मिल जाती है। और उसके बाद दोस्तों ऑन नॉर्स एलिजिबिलिटी आपको यहाँ पर मिलेगी, सबसे नीचे यस है या नो या यह आपको मिल जाएगी। उसके बाद मेंबर नेम, आपके ration card पर कितने मेंबर यानी कितने यूनिट हैं, और उसके बाद इन मेंबरों का आधार आपके जो ration card है उसके साथ में आपका आधार सीड है या नहीं, तो आपको यहाँ पर दिखाएगा दोस्तों। यहाँ पर जो आधार है वो इनका ration card के साथ में सभी मेंबर हैं उनका ऑटोमेटिक सीड यानी पहले से सीड है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ केवल ration card number के बारे में। तो आप कुछ इस प्रकार से अपना ration card number अपने आधार नंबर के अब अपना जो आधार नंबर है उसे डालकर अपना ration card number बहुत ही आसानी से दोस्तों आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा टॉपिक। दोस्तों video अच्छा लगा हो तो एक बार चैनल को फिर से सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि दोस्तों और भी आने वाले video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों हम अपने youtube channel पर अनेक ऐसी सरकारी योजना और कंप्यूटर इंटरनेट से जुड़ी video को अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों फिर मिलेंगे नए टॉपिक नए video के साथ। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।